स्वागत है आपका अपने यूटिब चनल भारती फॉर्ण आज विचार किया कि चलो एक वीडियो बनाई जाए जिसमें लोगों को बताएं कि फरवरी और मार्च अच्छी फ्रोफी टेबल जो सब्जिया है खेती है वो कौन सी लगाए जाए एक उलकिया बहुत सारी वीडि का रहा है यह कि सब्जी का नहीं रहा है उसका हिसाब से लगाएंगे तबी तो फाइदा होगा क्योंकि सभी खेती पेशों के लिए की जाती है तो चल ज़िए एक एक कर घर में आपको जल्दी से दो स्या तीन मिनिट में सारी सब्जियों की बात कर लेता हूं कि कौन सी हमे भी लगाना है कौन सी नहीं लगाना है तो शुरुवात करते हैं मोसम खराब सल रहा है दोजार चोवेस की बात कभी पानी आ जाता है ठंडा जाती है कहीं गर्मी लगने लग जाती है उसके हिसाब से अगर पानी की बार बार पानी आता रहा निर आता रहा या फिर जादा समरा तो करेला सूटेबल नहीं रहे और गर्मी आ गई तो आप करेला लगा सकते क्यों कि जब हाइब्रीट खेती की बात आती है मिर्ची हो या टमाटर हो तो ज्यादा से ज्यादा वाइरस फिलने का कारण रहता है और करेला में एक बार अगर वाइरस लगे तो उस इतनी सी जगा में आने वाले जुलाई में आप हाइब्रीट खेती नहीं कर पाऊगा नहीं तो अगर आपने करीब ही तो आपकी मिर्ची पूरी खतम हो जागी इसलिए देखकर ही लगा ना पहले हमारी करेला दूसरी हो गए हैं पर हमारी खेरा ककड़ी उन लोगों के लिए बेशत जिसके यहां पर एक फाम हो बनावा रहता है ना क्या बोलते हो उसको पांच शेट बनावा रहता है हमारे खेत में वहां पर अगर आप खिराककड़ी खेती कर रहें तो आपको आदा परसेंट भी घाटा नहीं हो अगर सात रुपे किलो भी हमारी खिराककड़ी उसके बात लोकी, लोकी सबसे बेस्ट इसलिमें मानता हूँ, तो कि ज़्यादा नुकसान लोकी में देखने को नहीं बिलता है, अगर कुछ ज़्यादा हत्ता की बिमारिया है, तो लोके में नुकसान देखने को बिलेगा, नहीं तो लोकी सबसे सुरकशित मेरे हिसाब से सब्जी की मान अब कुछ सब्जें एसी जिनके पास कम जगर हैं जैसे कि पालक वाली हो फुलगोवी हो गए फुलगोवी भी आप जादा रखवे में लगा सकते हैं लेकिन उसमें रिस्क भी उतनी ही जादा है जितनी करेला में बताए क्योंकि फुलगोवी में बहुत जादा दवायों का करना पड़ता है जहां तक मैंने देखा है इसलिए सोच समझे कर ही फुलगोवी को सिलेक्ट करना है और कम जगह में अगर आप भिंडी भी लगा सकते हैं अगर आप रोज मंडी टाच होते हो तो बाकी तो मैंने आपको बताया था कि खीरा ककड़ी और ककड़ी भी होती है अगली वीडियो में नहीं जानकारी के साथ और इन ही सबजीयों से रिलेट के हमने कौन सी सबजी की खेती करी और कौन सी दवाय का उप्यों करा आप जई जवां जाइके साथ